आपके बहुत काम आने वाले आसान टिप्स। फ्रेंड्स, अपना कीमती समय निकालकर वीडियो को पूरा ही सुनें। फ्रेंड्स, जो मेरे चैनल पर न्यू आते हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। फ्रेंड्स, देख लेते हैं आज की टिप्स हैं क्या। नंबर वन, अगर आपके शरीर में खून की कमी है तो आप रोज़ाना जीरे का पानी में गुड़ मिलाकर पिया करें, इससे आपकी खून की कमी दूर हो जाएगी। नंबर टू, गले में इन्फेक्शन हो जाए तो गर्म पानी में हल्दी और नमक डालकर गरारा करने से फ़ायदा होगा। नंबर थ्री, चेहरे को साफ़ सुथरा रखना है तो चावल खाने से पहले दो गिलास पानी ज़रूर पिया करें। सो फ्रेंड्स, चेहरे को साफ़ सुथरा रखना है और यदि आप चावल खा रहे हैं तो चावल खाने से पहले आप दो गिलास पानी ज़रूर पी लें। नंबर फोर, मोटापा कम करना है तो आधा चम्मच पिसी हुई कलौंजी एक गिलास पानी में उबालकर सुबह शाम पी लें, वज़न कम हो जाएगा। मोटापा कम करना है आपको तो आधा चम्मच पिसी हुई कलौंजी को एक गिलास पानी में उबालकर सुबह शाम पी लें, इससे आपका वज़न काफ़ी कम होगा। नंबर फाइव, जिन लोगों को सांस फूलने की समस्या है वह बेर का सेवन शुरू कर दें। नंबर सिक्स, भोजन करते समय किसी भी प्रकार की चिंता, शोक, क्रोध आदि नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से खाने की पौष्टिकता शरीर में नहीं जाती है। फ्रेंड्स, यदि जब भी हम भोजन कर रहे हैं तो हमें भोजन में कोई भी प्रकार की चिंता, क्रोध नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो खाने की जो पौष्टिकता होती है वो हमारे शरीर के अंदर नहीं जाती है। इसलिए खाना शांतिपूर्वक और एक मिनान से खाना चाहिए। नंबर सेवन, सफ़ेद नमक का सेवन करने से हाई ब्लड प्रेशर होता है और हड्डियाँ कमज़ोर होती हैं। नंबर टेन, मसूर की दाल को पीसकर उसका उपटन बनाएँ और चेहरे पर लगाएँ। तीस मिनट के बाद रगड़ के धो लें, त्वचा चमक जाएगी। सो फ्रेंड्स, मसूर की दाल को पीसकर उसका उपटन बनाएँ और अपने चेहरे पर तीस मिनट इसको लगाएँ और उसके बाद इसको धो लें, चेहरा आपका चमक जाएगा। नंबर नाइन, अगर आपको चक्कर आने की समस्या है तो आप नींबू के साथ चीनी और काली मिर्च का सेवन करें, इससे चक्कर आना बंद हो जाएगा। नंबर टेन, अजवाइन का सेवन करने से पेट साफ रहता है और खून जमा नहीं होता है। फ्रेंड्स, अजवाइन बहुत ही कारगर है हमारी health के लिए, इसलिए आप अजवाइन का सेवन करें, इससे आपका पेट साफ रहता है और खून भी साफ होता है। खून मतलब कि जो जमा होता है वो जमा हुआ खून नहीं रहता है। नंबर इलेवन, अगर शुगर हो गया है तो रोज़ाना सुबह के वक्त निहार मुंह ताज़े आंवले का रस एक चम्मच शहद मिलाकर सेवन करना चाहिए, इससे शुगर का आ, शुगर का मर्ज ख़त्म होता है। नंबर ट्वेल्व, अगर आपकी आंखें कमज़ोर हैं और उसकी वजह से सर में दर्द रहता है आ, रहता हो तो रोज़ाना सुबह खाली पेट एक आंवले का मुरब्बा खाएं। आंवला शरीर के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। फ्रेंड्स, यदि आपकी आंखें कमज़ोर हैं और उसकी वजह से दर्द रहता है तो रोज़ाना सुबह खाली पेट आंवले का मुरब्बा खाएं, यह हमारे शरीर के लिए बहुत ही लाभदायक होता है।
नंबर थर्टीन, अगर आँखों में धुंधलापन नज़र आने लगे तो सुबह उठते ही आँखों में सुरमा लगाएँ। आप काजल का इस्तेमाल करें या आप, यह आपके लिए बेहतर होगा। नंबर फोर्टीन, बालों की लंबाई बढ़ाने के लिए नारियल के तेल में आंवला पाउडर मिलाकर बालों की जड़ों में मसाज करने से बालों की लंबाई बढ़ने आ लगती है। फ्रेंड्स, यदि आपको अपने बालों की लंबाई बढ़ानी है तो नारियल के तेल में आंवले का पाउडर मिलाइए और उसको अपने बालों की जड़ों में लगाइए। इससे आपके बालों की इससे आपके बाल बहुत ही जल्दी लंबे हो जाएँगे। नंबर फिफ्टीन, दवाई को ठंडे पानी से नहीं लेना चाहिए, हल्के गुनगुने पानी से दवाई लें। नंबर सिक्सटीन, जो इंसान रोज़ सुबह एक घंटा पैदल चलता है उसका दिल हमेशा सेहतमंद रहता है। नंबर सेवनटीन, कोलेस्ट्रॉल के लिए लौकी का जूस रामबाण होता है। लौकी का जूस थायराइड को भी कंट्रोल करता है। बाल झड़ते हैं तो लौकी के जूस में आंवले का जूस मिलाकर पिए, फ़ायदा मिलेगा। कोलेस्ट्रॉल को काबू में आ, करने के लिए अर्जुन की छाल और दालचीनी भी अच्छी रहती है। इन दोनों चीज़ों को बराबर मात्रा में लें और आ, उसका पाउडर बनाकर रख लें। इस पाउडर को दो ग्राम गर्म पानी आ, पानी से लें, ये लें या फिर चाय बनाकर भी पी सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज आपको ये टिप्स कैसी लग रही हैं ज़रूर से बताइएगा। फ्रेंड्स, टिप्स अच्छी लग रही हैं तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा ही वॉच कीजिएगा, तभी पता चलता है कि वीडियो में है क्या। नंबर एटीन, सोने वाली आ, सोने वाली तकिए को हफ्ते में एक दिन ज़रूर धूप दिखानी चाहिए और उसे धोना चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपके चेहरे पर झाइयाँ होने की समस्या हो सकती हैं। नंबर नाइनटीन, कद्दू के बीज खाली पेट खाने से शरीर में खून की कमी नहीं होती है। नंबर ट्वेंटी, अक्सर कॉटन के कपड़े धोने के बाद छोटे हो जाते हैं। उन्हें गर्म पानी में हेयर कंडीशनर के घोल में पाँच से दस मिनट के लिए भिगो कर रख दीजिए। वापस से वह अपने पुराने साइज में आ जाएँगे। फ्रेंड्स, यदि आपके कपड़े कॉटन के कपड़े हैं वो धोने के बाद छोटे हो जाते हैं तो उन्हें गर्म पानी में हेयर कंडीशनर के घोल में पाँच से दस मिनट का भिगो कर रख दीजिए। वापस से जितना उनका साइज़ था वो उतने ही साइज़ में हो जाएँगे। जैसे कि कॉटन के कपड़े सुकड़ जाते हैं तो वो सुकड़ेंगे नहीं, उसी साइज़ में आ जाएँगे। नंबर ट्वेंटी वन, अपने बुढ़े शरीर को खूबसूरत बनाने के लिए फिटकरी से मसाज करें। नंबर ट्वेंटी टू, खजूर में फाइबर भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो हमारे पेट को स्वस्थ रखता है।
नंबर ट्वेंटी थ्री, चाय पीने से पहले पानी आ, पानी पीने से शरीर हाइड्रेट रहता है और दांत पर चाय में पाए जाने वाले टेनिन नामक केमिकल नहीं चिपकता है। चाय पीने से पहले पानी पीने से शरीर आपका हाइड्रेट रहता है और दांत पर जो टेनिन नाम का केमिकल होता है वो नहीं चिपकता है। नंबर ट्वेंटी फोर, नाशपाती में भरपूर मात्रा में फाइबर होता है जो कब्ज और अपच को ठीक करने में मदद करता है और आपके वेट भी कम होता है। नंबर ट्वेंटी फाइव, अगर आपको लूज मोशन नहीं बंद नहीं हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा आ रहे हैं तो अदरक का रस दो चम्मच गर्म करके नाभि के आसपास इसे भिगोकर नाभि पर रख लें रख दें, लूज मोशन बंद हो जाएगा। नंबर ट्वेंटी सिक्स, गर्म पानी में तौलिए को भिगोकर चेहरा साफ करने से डेड स्किन निकल जाती है और चेहरे पर ग्लो आने लगता है। फ्रेंड्स, गर्म पानी में तौलिए को भिगोकर चेहरा साफ करने से डेड स्किन निकल जाती है और चेहरे पर ग्लो आने लगता है। नंबर ट्वेंटी सेवन, आलू को नेचुरल स्किन लाइटनिंग माना जाता है, इसलिए आलू के दो टुकड़े करके करें और उनसे चेहरे की मालिश करें। करीब पंद्रह मिनट आलू को चेहरे पर रगड़ने के बाद कुछ देर यूँ ही रहने दें और फिर ठंडे पानी से धो लें। रोज़ाना तक ऐसा रोज़ाना ऐसा करने से स्किन का रंग निखर जाएगा। इसको रोज़ाना जब तक करें जब तक आपकी स्किन का रंग निखर ना जाए। नंबर ट्वेंटी एट, जो लोग दिन रात कुछ न कुछ सोचते हैं, हर बात की चिंता करते हैं, उनको हार्ट की समस्याएँ होती हैं। फ्रेंड्स, जो लोग दिन रात सोचते हैं और कुछ ना कुछ सोचते रहते हैं तो उनको हार्ट की समस्याएँ हो जाती हैं। नंबर ट्वेंटी नाइन, नसों में दर्द होने की सबसे बड़ी वजह शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी होती है। नंबर थर्टी, एक आलू के टुकड़े में कुछ बूंदें पानी की डालकर चेहरे पर पाँच मिनट तक रगड़ें। इससे चेहरे के दाग धब्बे व झाइयाँ दूर हो जाती हैं। फ्रेंड्स, आलू बहुत ही कारगर होता है हमारी स्किन के लिए। आलू के टुकड़े को आ, की कुछ बूंदें निकाल कर उसे पाँच मिनट तक अपने चेहरे पर रगड़ लें। इससे आपके चेहरे के दाग धब्बे दूर हो जाते हैं और इससे आपका चेहरे पर झाइयाँ भी नहीं होती हैं। नंबर थर्टी वन, पतली छाछ में चुटकी भर सोडा डालकर पीने से पेशाब की जलन दूर होती है। फ्रेंड्स, यदि आप चाय के अंदर चुटकी भर सोडा डालेंगे और उसको पीने से जो जो आपके पेशाब में जलन होती है तो इसका सेवन कीजिए, आपके पेशाब की जलन जल्द ही ठीक हो ठीक हो जाएगी। नंबर थर्टी टू, प्याज पीसकर उसका रस कपड़े में छान लें, फिर उसे गर्म करके चार बूंद कान में डालने से कान का दर्द समाप्त हो जाता है। फ्रेंड्स, प्याज को पीसकर उसे कपड़े में छान कर और थोड़ा सा गर्म करके उसकी दो से चार बूंदें अपने कान में डालिए और जो आपके कान में दर्द हो रहा है वो बहुत ही जल्दी इससे ठीक हो जाएगा। फ्रेंड्स, आज की वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर से बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आज की वीडियो बस मेरी यहीं तक की थी।